नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। महागठबंधन में बड़ी तकरार, रामचरितमानस पर जमकर घमासान, RJD के खिलाफ उतरी JDU. रामचरितमानस लेकर JDU नेता नीरज कुमार पहुंचे मंदिर। नितिन गडकरी को जान से मारने की मिली धमकी, 10 मिनट में दो बार आया फोन, पुलिस ने बढ़ाई सुरक्षा। Bharat Jodo Yatra के दौरान हार्ट अटैक से कांग्रेस सांसद संतोख सिंह चौधरी का निधन, निधन के बाद Bharat Jodo Yatra आज हुई स्थगित। मनीष सिसोदिया के ऑफिस पर CBI पहुंची तो डरे केजरीवाल सिसोदिया, CBI रेड का लगाया आरोप, आरोप से CBI ने किया इनकार। PoK में उठी Pakistan के खिलाफ आवाज तेज, सड़क पर उतरे हजारों लोग, PoK को भारत में मिलाने की मांग को लेकर जबरदस्त प्रदर्शन। आज की सबसे पहली खबर में बात रामचरितमानस पर मचे घमासान की। रामचरितमानस को लेकर RJD के मंत्री चंद्रशेखर के विवादित बयान के बाद महागठबंधन में तकरार बढ़ती जा रही है। जहां एक तरफ JDU के नेता इसका समर्थन कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ JDU ने इस बयान के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। JDU के नेता नीरज कुमार और पार्टी कार्यकर्ताओं ने पटना में आज हनुमान मंदिर के बाहर रामचरितमानस का पाठ किया। साथ ही बिहार के शिक्षा मंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की मांग तेज होती जा रही है। बीजेपी चंद्रशेखर के इस्तीफे की मांग कर रही है। रामचरितमानस को लेकर इतना घमासान क्यों हो रहा है?
देखिए, बात तो गलत हो गई, लेकिन तकरार किस बात के लिए है? JDU कह रही है कि भाई हम इत्तेफाक नहीं रखते। मुख्यमंत्री कहां चुप है? भाई आपके शिक्षा मंत्री है, बर्खास्त कीजिए बाहर। JDU को लोग बाहर आकर के कह रहे हैं कि ये ठीक बयान नहीं है, तो भाई माफी मंगवाइए उनसे। आपको चारों तरफ से ये नजर। अब दिक्कत क्या है कि इस रामचरितमानस के ऊपर बीजेपी तो दबाव डाल ही रही है, RJD और JDU में झगड़ा शुरू हो गया, क्योंकि RJD के जो अध्यक्ष हैं जगदानंद सिंह, वो आज शरद यादव के श्रद्धांजलि देने के लिए कार्यक्रम किया गया था, वहां ये अशिक्षित मंत्री भी पहुंच मौजूद थे। उसको बगल में खड़ा करके आप ये कह रहे हो कि चिंता मत करो, पूरी पार्टी तुम्हारे साथ खड़ी है।
तेजस्वी यादव का बयान नहीं आ रहा, नीतीश कुमार का बयान नहीं आ रहा। ये दोनों अपने अपने लेफ्टिनेंट्स को मीडिया में जाकर के कंफ्यूजन क्रिएट करवा रहे हैं। भाई किस बात के लिए? इसका मतलब है कि ये लोग घालमेल कर रहे हैं। Ramcharitmanas के जरिए आपने हिंदुओं की आस्था का मजाक उड़ाया, कोई सही बात हो तब तो। और ये RJD के जो अध्यक्ष महोदय हैं, इनको सोशलिज्म समझ में आ रहा है, मंडल कमंडल नजर आ रहा है। इस तरह के नेताओं की वजह से ही बिहार आज गर्त में पहुंच गया है। दलितों के ऊपर जब अत्याचार होता है तब ये चंद्रशेखर बाबू जाते नहीं। जब इनको अपॉइंटमेंट करवाना होता है अपने दफ्तर में तो चुन चुन के यादवों को ढूंढेंगे, अपनी जाति के लोगों को ढूंढेंगे। दलित के लिए किसी को कोई ये नहीं। और ये जगदन जगदन बाबू ये तो नॉन भाई आज से ये राजनीति में है। कितनी बार ये दलितों का आंसू पोंछने के लिए गए हैं। ये सब ढकोसलेबाज फ्यूडलिस्टिक माइंडसेट के लोग हैं। बिहार का बेड़ा गर्क करने वाले लीडर्स यही लोग हैं।
बिल्कुल नजर डालते हैं दूसरी खबर की तरफ। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को लेकर एक बड़ी खबर आज सामने आई। बताया जा रहा है कि किसी अज्ञात शख्स ने गडकरी के नागपुर स्थित कार्यालय में फोन कर जान से मारने की धमकी दी है। शिकायत मिलने पर नागपुर पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। अज्ञात कॉलर ने पहले सात मिनट के अंदर दो बार कॉल किया, फिर एक घंटे के बाद एक और कॉल करके धमकी दी गई। फिलहाल गडकरी के घर और कार्यालय की सुरक्षा को बढ़ा दी गई है। कौन कॉल करके धमकी दे रहा है?
देखिए, गडकरी साहब महाराष्ट्र से आते हैं और बहुत सारी चीज़ें वहाँ हो सकती है। और जो हमारे पास जानकारी आ रही है कि पुलिस हर एंगल से इसको देख रही है। क्या ये कोई जिहादी ग्रुप हो सकता है, नक्सलाइट ग्रुप्स हो सकते हैं, अंडरवर्ल्ड के लोग हो सकते हैं। गडकरी साहब भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार के प्रथम पंक्ति के परफॉर्मिंग मिनिस्टर हैं। ऐसे मिनिस्टर जिनकी वजह से मोदी सरकार के चार चांद लगे हैं। लोग मानते हैं इस बात को कि गडकरी जैसे मिनिस्टर्स अगर देश को हमेशा मिलते रहें आठ दस डिपार्टमेंट्स में तो देश कहां से कहां चला जाए। लेकिन उनको भी धमकियां मिल रही, लगातार मिल रही है। तो पुलिस अपनी जॉब पे है और जो जानकारी आ रही है वो यही आ रही है कि हर एंगल से इन मामलों को, इस थ्रेट को बहुत ही सीरियसली लेकर के इसको, इसकी जांच की जा रही है।
जी, अगली खबर में बात Bharat Jodo Yatra से आई दुखद खबर की। Bharat Jodo Yatra इन दिनों पंजाब में है। जालंधर से कांग्रेस सांसद चौधरी संतोख सिंह जो Rahul Gandhi के साथ इस यात्रा में साथ चल रहे थे, पर आज सुबह अचानक उनकी तबीयत खराब हो गई। वो धक्का लगने के कारण गिर गए थे, जिसके बाद वो निजी हॉस्पिटल में इलाज के लिए पहुंचे, जहां उन्होंने दम तोड़ दिया। डॉक्टरों ने बताया कि उन्हें दिल का दौरा पड़ा था, जिस वजह से उनकी मौत हो गई। इसके बाद Bharat Jodo Yatra को आज के लिए स्थगित करना पड़ा। कितनी दुखद खबर है ये।
देखिए, ये हादसा बहुत ही दुखद है। Rahul Gandhi यात्रा कर रहे हैं, बहुत जगह उनको अच्छी भीड़, अच्छा क्राउड भी मिल रहा है। ये चौथी मौत है इस यात्रा में। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये पांचवी भी है। तो ये जो अचानक से, आजकल वैसे भी बहुत इस तरह की खबरें आ रही है कि आदमी चलता फिरता व्यक्ति जो है वो अचानक से सीजर हो जाता है और डेथ हो जाती है। संतोख सिंह Rahul Gandhi के ठीक बगल में चल रहे थे, तो पहले वो लड़खड़ाते हैं तो कोई पीछे से उनको संभालता है, लेकिन सेकंड टाइम जब वो लड़खड़ाते हैं तो वो वहीं पे कोलैप्स कर जाते हैं। उनको बचाने की कोशिश की गई, लेकिन फिर भी हॉस्पिटल ले जाते जाते उनको मृत घोषित कर दिया गया। अब इस तरह से बहुत सारे सवाल भी उठ रहे हैं कि भाई आप देखिए कि कोरोना के बाद से आदमी डांस कर रहा होता है, आदमी जिम में एक्सरसाइज कर रहा होता है और अचानक से मौत हो जा रही है। बड़ी दुखद घटना है। और अच्छा किया Rahul Gandhi ने आज जो है एक लीडर के सम्मान में अपने कार्यक्रम को रोक दिया। वैसे मैं आपको बता दूं कि वो एज तो उनकी थी, लेकिन वो अभी भी बिल्कुल फिट थे। लोग कहते हैं कि जिम अभी भी वो रेगुलर किया करते थे, सारा एक्सरसाइज किया करते थे और इतने वो जो कह सकते हैं कि स्वस्थ थे कि बड़े बड़े जवानों को वो चुनौती दे सकते थे। लेकिन इसके बावजूद भी इस तरह की घटना घटी है। एक नया सवाल खड़ा हो रहा है। ये अचानक से सीजर की वजह से लोगों की मौत जो हो रही है, ये चिंताजनक स्थिति है। डॉक्टर्स, साइंटिस्ट, जो इस फील्ड से जुड़े हुए लोग जो रिसर्च कर रहे हैं, उनको इस पे ध्यान देना चाहिए कि आखिर क्या हो रहा है ये कि अचानक लोग चलते फिरते हंसते खेलते जो है वो उठ जा रहे हैं।
बिल्कुल। अगली खबर में बात दिल्ली शराब घोटाले से जुड़ी, जिसकी जांच की आज manish sisodia तक पहुंची है। CBI आज कुछ जरूरी कागजात लेने के लिए manish sisodia के दफ्तर पहुंची, जिसको लेकर केजरीवाल सिसोदिया काफी डर गए। तुरंत सिसोदिया ने ट्वीट कर तंज कसते हुए लिखा, आज फिर CBI मेरे दफ्तर पहुंची है, उनका स्वागत है। इन्होंने मेरे घर पर रेड कराई, दफ्तर में छापा मारा, लॉकर तलाशे, मेरे गांव तक में छानबीन करा ली। मेरे खिलाफ ना कुछ मिला है ना मिलेगा, क्योंकि मैंने कुछ गलत किया ही नहीं है। रेड के आरोपों पर थोड़ी देर बाद ही CBI की तरफ से बयान सामने आया। CBI ने manish sisodia के दफ्तर पर किसी भी प्रकार की छापेमारी से इनकार कर दिया। आखिर क्यों CBI के अधिकारी पहुंचे थे दफ्तर?
देखिए, ये जो केजरीवाल और गैंग है, वो आपने कहानी सुनी, भेड़िया आया भेड़िया आया है, फॉल्स फ्लैग चलाने में उस्ताद हैं ये लोग। CBI के लोग वहां पहुंचे थे, दो अधिकारी कुछ दस्तावेज लेने के लिए। वो भी पहले बता दिया था कि हम आएंगे, दस्तावेज लेकर के जाएंगे।
ये ऑफिस में थे नहीं, ऑफिस में लोग रहता नहीं, उसे काम धाम वो करने में इंटरेस्टेड ही नहीं रहता ये लोग, दिन भर राजनीति इनके खोपड़ी में घुसते रहती है, तो ये काम लोग ये लोग करते नहीं, ऑफिस में बहुत कम रहते हैं। तो किसी स्टाफ ने बताया होगा कि CBI के दो लोग आए हैं, आओ ना देखा था, आओ, बस फॉल्स फ्लैग। अब डर तो इनको लगी रहती कि भाई कब गिरफ्तार हो जाए, इस CBI वाले आए कहीं पकड़ के ना ले जाए। तो सिसोदिया ने ट्वीट किया, इमीडिएटली केजरीवाल ने भी रिट्वीट कर दिया, भाई किस बात का डर है, क्यों डर रहे हो? और जब बवाल मच गया और मीडिया वाले भोंपू बजाना शुरू कर दिए, बिना ये जाने हुए, बिना ये कंफर्म किए हुए, CBI raids Manish Sisodia's office, ये खबर चलने लग गई हर जगह। तो आप देखिए किस तरह का नेक्सस है। दिक्कत क्या है, फिर CBI को कहना पड़ा कि भाई कोई रेड नहीं है, हमने पहले इन्फॉर्म करके हमने दो व्यक्ति को भेजा था, वहां से फाइल लानी थी कुछ शराब घोटाले से। दिक्कत क्या है, शराब घोटाले में ये लोग पूरी तरीके से फंस गए हैं। अब केजरीवाल कहता है कि भाई मनीष सिसोदिया बोले मेरे घर में कुछ नहीं मिला, तुम्हारे घर में नहीं मिला, विजय नायर के तो घर पे मिला, वो तो तुम्हारी पार्टी का आदमी है। तो ये बिल्कुल हाथ धो लेना किसी चीज से वो बेकार की बातें हैं। मनीष सिसोदिया स्टिल आरोपी नंबर वन CBI की नजर में। बहुत जल्द CBI की, की जो हाथ जो है ना वो मनीष सिसोदिया की गर्दन तक पहुंचेंगे।
चोर मचाए शोर वाला हाल है।
बिल्कुल सही कहा आपने।
बात आखिरी खबर की, PoK को भारत में मिलाने की मांग तेजी से बढ़ती जा रही है। लोग पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदर्शनकारी भारत के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के साथ मिलाए जाने की मांग कर रहे हैं। ये मांग हर दिन तेजी से बढ़ती जा रही है। महंगाई, बेरोजगारी से परेशान इस इलाके के लोग पाकिस्तान सरकार की भेदभावपूर्ण नीतियों से तंग आ गए हैं और अब भारत के साथ आना चाहते हैं। ये विरोध प्रदर्शन तो हर दिन बढ़ता ही जा रहा है।
देखिए, जब से ये न्यू ईयर आया है, एक तारीख से प्रोटेस्ट शुरू हुआ है। ये PoK में भी और गिलगित बल्टिस्तान में भी, और दोनों ही जगह काफी संख्या में लोग जो है बाहर है। बाहर रहने की वजह बहुत ही सिंपल है, वहां पे गैस नहीं है, आटा नहीं है, खाने के लिए कुछ सामान नहीं है, और जो कुछ है भी वो बहुत महंगा है। पिछले एक सप्ताह के अंदर में 300% के दर से सारी चीज़ों की कीमतें जो है आसमान पे चली गई। गरीबी है इन इलाकों में, वैसे ही सौतेला व्यवहार इस्लामाबाद का रहता है। तो अभी पाकिस्तान के अंदर में देखिए कितना ज़्यादा पॉलिटिकल टर्मॉइल भी हो रहा है। एक तरफ बल, बलूचिस्तान के अंदर, इधर ये, और इस बीच एक और खबर भी आ गई कि बाजवा और इमरान खान कश्मीर पे कॉम्प्रोमाइज़ करने वाले थे हिंदुस्तान से, मोदी से। वो आखिरी मौके पे विदेश मंत्री ने कान में कह दिया कि भाई कश्मीर के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ मत करो। तो इमरान खान और आर्मी चीफ को यह तय करना था कि भाई लोगों को भूखे मार देना है या कश्मीर कश्मीर करना है। तो कुरैशी ने ये इमरान खान को समझा दिया कि भाई कॉम्प्रोमाइज़ अगर आप करेंगे कश्मीर के ऊपर तो फिर कभी अपना मुंह नहीं दिखा पाएंगे आवाम को। तो इन्होंने सोचा ठीक है, अगर भारत से रिश्ते अच्छे हो जाते तो ये भुखमरी खत्म हो जाती। हिंदुस्तान के पास बहुत गेहूं है, बहुत आटा है, बहुत चीज़, ये बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आसान हो जाती पाकिस्तान के लिए। लेकिन नहीं, वहाँ के आर्मी और वहाँ की पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन, उन्होंने यही सही समझा कि पब्लिक को मरने दो, लेकिन हम अपनी राजनीति नहीं त्यागेंगे, कश्मीर कश्मीर का रट लगाए रखेंगे। अब लोग मर भी रहे हैं और इधर लोग खड़े हो गए हैं जो कह रहे हैं कि हमको भारत में मिला दो।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। आज अपने शो ब्लैक एंड व्हाइट में आपको बताएंगे कि आखिर क्यों रामचरितमानस को लेकर जमकर मचा है घमासान। साथ ही देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।